तो आज हम लेका हैं प्रभा ब्रांग की और से मिल्क पॉट जो की है एकदम न्यू डिजाइन में आज हमारे पास है दो साइज अवालेबल तो सबसे पहले इसको खोल लेते हैं बॉक्स को एंड बताते हैं इसका फर्स्ट लोग और कैसा है इसका कॉलिटी तो दो साइज है एक है अराउंड 12 सेंटे मीटर 11 सेंटे मृट्र एक एराउंड 14 सेंटे मीटर के आसबास की उलसे सब्सक्राइबल तो तो फटा-फट से कबर को निकाल लेते हैं एंड प्रेकेजिंग बहुत बड़िया क्वालिटी ही देख सकते हैं कुछ इस तरह का इसका परस्ट लोक है तो देख सकते हैं दौनों यह यूनिक डिजाइन में देखने को मिलता है आपको एंड फर्स्ट लेंगे हम 11 सेंटीमीटर जो की कुछ इस तरह की है आप देख सकते है यह मिल्क पार्ट एंड इसमें आप देख सकते हैं ग्लास लिड देखने को मिल जाता है कंपेटबल हैंडल देखने को मिल जाता है 11 सेंटीमीटर एंड कैपसिटी की बात कुछ तो 1.1 लिटर की जो है कैपसिटी है और बहुत ही बड़िया क्वालिटी की स्टेंडर स्ट बॉटम ताकि अगर आप मिल्क वगेरा कुछ भी जो गरम करें तो नीचे स्टीक वगेरा ना हो एंड डॉट डॉट कोई कोई स्टील में क्या होता है ना डॉट डॉट जम जाता है तो इसमें ऐसा बिल्कुल भी होने वाला नहीं क्योंकि स्टैल बहुत ही बड़िया क्व बिल्कुल भी गरम अगर नहीं होगा एक दम कंपेटेबल हैंडल आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से फिटिंग क्या हुआ है एंड इंडर का सरपेश आप देख सकते हैं फुल मैट फिनिश का इंडर का सरपेश जो सरपेश है बहुत ही बड़िया क्वालिटी गाए यूज कर सकते हैं तो कुछ इस तरह का इसमें लीड भी काफी यूनिक तरिके से दे रखा है जो कि ग्लास लीड आप उपर से देख सकते हैं तो कुछ इस तरह का है एंड प्राइज की बात वीडियो के एंड में करूंगा तो यह है 1.1 लिटर एंड नेक्स्ट है इससे से फिनिश हैमर डिजाइन में देखने को मिलता है इसमें आगो फुल प्लैन चाहिए आप देख सकते हैं बॉक्स का उपर इस तरह से फुल प्लैन स्टील का साहिए तो वह भी आपको मिल जाएगा उसका भी लिंक में जो है डिस्क्रेप्शन में दे दूगा जब भी आप मिल्क जो है दूसरे बर्तल में चाहेंगा तो क्या होता है ना कोई-कूई बर्तर में आप इस तरह से लेना साहिते तो वह साइड से नीचे गिर जाता है तो इसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है वह एजी से डारेक्ट आपके dealing में गिरेगा जो की नीचे न गिरकेश, तो यह बहुत ही बड़िया जो कर उन्होंने डिजाइन बना है इसमें भी आपको ग्लास लीड देखने हों मिल जाएगा अगर आपको विदाउट लीड पर्चाज करना तो विदाउट लीड भी आपको मिल जाता है सभी का में लिंक कर डिस्कृस्ट में देद हुआ आप पर 9,0 जो कि डिस्कावं आपको मिल जाएगा एड चोटा साइज के बात कर दो 1,2,5,0 इसका जो कि चोटा साइज का प्राइस है एड प्लेइन का प्राइस थोड़ा कम रहता है जो कि हैमड का डिजन का थोड़ा ज्यादा रहता है और बाकि सब से हम है कैप्सूल, बॉत् जो कि food grade stainless steel, thick magnetic aluminum base, magnetic steel for induction जो कि यह base के बारे में दिया हूँ है, जो कि नीचे वाला base है, उसमें सबसे नीचे वाला है magnetic steel and center में का aluminum का layer दे रखा है और उपर का आपका food grade stainless steel बाकी और कुछ भी box के उपर mentionation रखा नहीं तो आई होप आपको वीडियो जुरूब पसंदा है, वीडियो पसंदा है तो वीडियो को like, share, comment and please channel को subscribe कर जीजे, तो मिलते हैं ऐसे इस आंदर वीडियो में तो लिजे ही जय बारत